Hello everyone, good morning and this is Dr Vipan Goyal. So आज के लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा टॉपिक, हमारे बेस्ट 200 Current Affairs जो वो देखेंगे इस लेक्चर के अंदर। और इस वीडियो को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है Dr Vipan Goyal. सो चलते हैं जी हमारे जुलाई के आ, हमारे जो बेस्ट 200 Current Affairs है, आज हम उसका सेट वन डिस्कस करेंगे, देखेंगे कौन से क्वेश्चन इसमें इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के साथ जुड़ सकते हैं, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter and Gmail ID के साथ। सो जीमेल आईडी के ऊपर अपने डाउट्स, अपने एग्जाम पेपर मुझे आप सेंड कर सकते हो। बाकी आप मुझे किसी भी सोशल मीडिया के ऊपर जुड़ सकते हैं। तो जैसे कि आपको पता है कि StudyIQ ऐप के ऊपर मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं। एक आता है जनरल अवेयरनेस का टेन थाउजेंड MCQ कोर्स और एक आता है जीएस कोर्स जो हमारा थियरी कोर्स है। इसके अंदर कूपन कोड यूज़ करेंगे वी आई पी फाइव हंड्रेड, आपको डिस्काउंट मिलेगा। इकतीस तारीख तक ये खरीद सकते हैं आप, इकतीस तारीख तक, थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक ये इसकी लास्ट डेट है। इसकी एक्सटेंड कर दी गई थी थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक, तो आप परचेज कर सकते हैं और अपनी प्रेपरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। देखिए जी आज पहला क्वेश्चन स्क्रीन के ऊपर क्या कहता है। Which organization has launched the COVID-19 Technology Access Pool for equitable access to the life-saving tech? किस संगठन ने जीवन रक्षक तकनीक के समान पहुंचने के लिए कोविड नाइन्टीन टेक्नोलॉजी एक्सेस पूल लॉन्च किया है? तो ऑब्वियसली बात है हेल्थ के लिए है, तो ये कौन लॉन्च करेगा? That is W T O. H, D, W T O. D option क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ये बना कब था? सेवन्थ अप्रैल 1948 को, सेवन अप्रैल 1948 को बना था। और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? जिनेवा के अंदर हैं। और इनके जो चेयरपर्सन हैं, डायरेक्टर जनरल हैं, that is doctor Tedros. Already मैंने आपको बहुत बार बता रखा है। Answer is D option. Next, Bobby Joe Morrow. Bobby Jo, Joe Morrow who has been passed away recently was a sprinter from which country? Bobby Joe Morrow का अभी हाल ही में देहांत हुआ है, वो किस देश के धावक थे? तो वो किस देश के धावक थे? That is United States. Answer is C option. America के वो धावक थे। अभी कुछ रिसेंट में बहुत जो प्रोमिनेंट लोगों की डेथ हुई है वो आपको पता होना चाहिए, जैसे कि के एन लक्ष्मणन। के एन लक्ष्मणन जो हैं इनकी डेथ हुई है तमिलनाडु से, ये पॉलिटिशियन थे। जगदीप जी मुंबई से और ये एक्टर कॉमेडियन थे। उपा रोका मलोवा मिजोरम से पॉलिटिशियन थे। सरोज खान ये कोरियोग्राफर थी। अनिल सूरी ये फिल्म प्रोड्यूसर थे। तो ये सारे फैक्ट्स अगेन आपको पता होने चाहिए। July month के अंदर इनकी देहांत देखने को मिला था। Which I I T students have developed an app Kopal nineteen to track willing plasma donors who have recovered from the COVID nineteen? यानी कि जो लोग कोविड नाइन्टीन से जो रिकवर हो चुके हैं, हालत ठीक हो चुकी है, उन्हों, उनके लिए आईआईटी स्टूडेंट्स ने एक ऐप लॉन्च करी थी कोपाल 19, ताकि वो अपना प्लाज्मा डोनेट कर सकें। तो ये कौन से आईआईटी के स्टूडेंट्स ने लॉन्च किया है? ये आईआईटी दिल्ली के स्टूडेंट्स ने लॉन्च किया है। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? A option is a correct answer, A option, that is IIT Delhi. Super important question. अभी कुछ आईआईटीज न्यूज़ में थे, वो आपको आंसर बताना है। जैसे कि अभी वर्ल्ड के, वर्ल्ड का first ever online BSc degree in programming and data science, ये कौन सी आईआईटी ने स्टार्ट किया है? ये आईआईटी मद्रास ने स्टार्ट किया है, IIT Madras. Virtual class room system mobile master ji, mobile master ji start किया था आईआईटी कानपुर ने, IIT Kanpur. AI artificial intelligence tool to detect COVID nineteen from chest x-ray images, यानी कि चेस्ट के एक्सरे से हम कोविड नाइन्टीन का पता लगा सकते हैं, आईआईटी गांधीनगर, आईआईटी गांधीनगर ने पता किया था ये। Dash helping the population of Irrawaddy dolphin population to increase in the Chilika lake Orissa के अंदर। इरावदी डॉल्फिन की पॉपुलेशन बढ़ाने के लिए, आ, जो हेल्प कर रही है, कौन सी आईआईटी हेल्प कर रही है? Again IIT Madras, IIT Madras. Disinfection Unisavior box, disinfection Unisavior box जो है, जितने भी आपकी पर्सनल बिलोंगिंग्स हैं, जो भी आपका सामान है, उसको आप, अ, जो स्टरलाइज करने के लिए कोविड नाइन्टीन के ट्रांसमिशन से बचने के लिए ये बॉक्स लॉन्च किया है आईआईटी रुड़की के स्टूडेंट्स ने, आईआईटी रुड़की। सो ये सारे पता होने चाहिए, ये आईआईटी न्यूज़ में थे। Next, Nikol Pashinyan, Nikol Pashinyan who is in the news recently is the prime minister of which country? अभी इनका जो है निकोल पाशियान न्यूज़ में थे, तो ये बताइए जी किस देश के प्रधानमंत्री हैं? ये हैं आर्मेनिया के। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा, आर्मेनिया। अभी, अ, जो है फ्रांस के भी नए प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किए गए थे, जिनका नाम क्या था? जीन कास्टेक्स। जीन कास्टेक्स ये जो हैं ये फ्रांस के हैं, Jean Castex. SpaceX, which spacecraft with two NASA astronaut has been successfully docked with the International Space Station? SpaceX के किस अंतरिक्ष यान से नासा के अंतरिक्ष यात्रियों को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर सफलतापूर्वक पहुंचा दिया गया है? यानी कि दो, दो एस्ट्रोनॉट्स को लेके गए थे स्पेसएक्स के, और इसका जो नाम था, इस स्पेसक्राफ्ट का नाम था that is Dragon. B option क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। अब स्पेसएक्स की अगर हम बात करते हैं तो इनके फाउंडर जो हैं that is Elon Musk, Elon Musk. अब नासा की अगर हम बात करें तो NASA is the National Aeronautic Space Administration. ये जो नासा है इसके हेडक्वार्टर वैसे तो दिमाग में न्यूयॉर्क आते हैं, बट इसका आंसर वॉशिंगटन है। और नासा के जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं उनका नाम क्या है? That is called Jim Jim it's Jim it's Bridenstine, it's Jim Bridenstine जो इनका नाम है एडमिनिस्ट्रेटर का नासा के। Super important again, answer is B Dragon.
The government has ordered internet services provider to block which computer file sharing website due to the security reason. सरकार ने जो है हाल ही में इंटरनेट सेवा प्रदाताओं को आदेश दिया है कि सुरक्षा के कारणों के कारण कंप्यूटर फाइल साझा करने वाली वेबसाइट को ब्लॉक करें। कौन सी डेटा, कौन सी जो फाइल जहाँ पे हम फाइल शेयर करते थे तो आगे ब्लॉक मतलब जो है आपकी जो ज़रूरत फाइल होती थी वो सुरक्षा के रीज़न बन सकते थे, सिक्योरिटी रीज़न बन सकते थे, वो कौन सी जो है आपकी एप्लीकेशन थी, that is we transfer. Answer is A option is the correct answer. अभी मैं आपको बता देता हूँ, चलो वी ट्रांसफर अगर पूछा है कहाँ की है, ये नीदरलैंड बेस्ड है, Netherland based, this is important. And one more is 59 Chinese app को बंद किया गया था पूरे इंडिया में और 89 ऐप्स को बंद किया गया था इंडियन आर्मी में। This is important one. Answer is A option, We Transfer. Which state observed its formation day on June two? June दो को किस राज्य ने अपना गठन दिवस मनाया? तो ये गठन दिवस मनाया तेलंगाना ने। Answer is A option. Telangana ये तेलंगाना ने ये जो है अपना जो है गठन दिवस मनाया। Telangana is the correct answer. और तेलंगाना की जो कैपिटल है that is Hyderabad और गवर्नर जो हैं that is Tamil Tamilisai Soundararajan, Tamil Tamilisai Soundararajan जो हैं इनके गवर्नर हैं और चीफ मिनिस्टर का नाम क्या है, K Chandrashekar Rao, K Chandrashekar Rao. Answer is A option. Ultra Swachh has been developed by which among the following to disinfect a wide range of material including PPE, electronics items, fabrics and others. Question है कि अल्ट्रा स्वच्छ जो है ये किसने डेवलप किया ताकि जितने भी पीपीई हैं, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हैं, फैब्रिक्स हैं, सबको डिसइंफेक्ट हम कर सके। अल्ट्रा स्वच्छ ये लॉन्च किया था किसने, डीआरडीओ ने। आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन, डीआरडीओ ने। अब डीआरडीओ के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे हैं सबको पता होगा, न्यू दिल्ली के अंदर हैं। चेयरमैन है सतीश रेड्डी जी। और अभी डीआरडीओ ने एक हॉस्पिटल जो है लॉन्च किया था दिल्ली के अंदर, that is Sardar Vallabh भाई Sardar Vallabh Patel Covid nineteen hospital, ये डीआरडीओ द्वारा बनाया गया था। अभी डीआरडीओ ने भारत डायनेमिक लिमिटेड के साथ भी मिलके एक जो है एक मिसाइल सिस्टम बात करी है, that is Akash missile system, that is Bharat Dynamic Limited plus DRDO. Super important question again, answer is B, DRDO. PM Svanidhi scheme has been launch launch for providing affordable loans to whom? PM Svanidhi योजना जो है निम्नलिखित में से किसे सस्ता ऋण प्रदान करने के लिए शुरू की गई? ये प्रधान ये शुरू करी गई किसके लिए? स्ट्रीट वेंडर्स के लिए। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा। और ये किसने स्टार्ट करी थी? मिनिस्टर ऑफ हाउसिंग अफेयर ने, minister of housing affair housing urban affairs ने। और उनके मिनिस्टर कौन है? हरदीप सिंह पुरी। हरदीप सिंह पुरी जो हैं वो यूपी कॉन्स्टिट्यूएंसी से जो हैं वो मिनिस्टर हैं। और एक और चीज़ बताता हूँ आपको, नगर वन स्कीम भी स्टार्ट करी गई थी। नगर वन स्कीम, ये नगर वन स्कीम जो है अर्बन फॉरेस्ट स्कीम है जिसके अंदर दो हज़ार नगर वन बनाने थे, बनाने हैं अगले पाँच सालों के अंदर। एक चीज़ और आपको बताता हूँ, एक Emergency credit line guarantee scheme, emergency credit line guarantee scheme launch करी गई ताकि हम सपोर्ट कर सकें एमएसएमईज को, क्योंकि हमारा देश का मैक्सिमम जो मैक्सिमम लोग हैं वो एमएसएमईज के अंदर ही आपके काम करते हैं। तो इनके लिए इमरजेंसी क्रेडिट लाइन सिस्टम जो है सपोर्ट करेगा किसको, एमएसएमईज को। Answer is street vendors PM PM Svanidhi scheme. Under Pradhan Mantri formalisation of micro food enterprises scheme, micro enterprises will get dash percent subsidy on the project cost with a ceiling of rupee ten lakh. प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्यमों को औपचारिक रूप की औपचारिक रूप देने की योजना के तहत 10 लाख के लागत वाली वैध परियोजनाओं के सूक्ष्म उद्यमों को कितने प्रतिशत की सब्सिडी मिलेगी? ये सब्सिडी कितने की मिलेगी? ये मिलेगी 35% तक, 35% का। आंसर इज डी ऑप्शन. और एक चीज़ और है, एमएसएमईज के जो मिनिस्टर हैं वो कौन है हमारे? That is Nitin Gadkari ji. Nitin Gadkari. Answer is D option. Which state has launch Hamara Ghar Hamara Vidyalaya scheme? Hamara Ghar Hamara Vidyalaya scheme जो है वो किसने लॉन्च करी? ये लॉन्च करी थी एमपी ने। एमपी ने लॉन्च करी। एक स्कीम याद करो, बलराम स्कीम। जो बलराम स्कीम है वो किसने लॉन्च करी थी? उड़ीसा गवर्नमेंट ने। इसके अंदर जो है लैंडलेस फार्मर्स को जो है लोन प्रोवाइड किया जाएगा, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के चलते हुए वो भी जमीन इनकी खत्म होगी। तो उड़ीसा गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया बलराम स्कीम, और ये किसके साथ कोलैबोरेट किया था इन्होंने? नाबार्ड के साथ। नाबार्ड के साथ कोलैबोरेट करके उड़ीसा के अंदर लॉन्च करने की बात करी गई है। और एक है नेकर सम्मान योजना। नेकर सम्मान योजना, नेकर सम्मान योजना जो है ये कर्नाटक गवर्नमेंट की है, और ये किसके लिए है? वीवर कम्युनिटी, जो हाथ से जो चीज़ें बनाते हैं, वीवर कम्युनिटी के लिए है। That is Nekar Samman Yojana. Answer is MP. Which state has launched online portal skill register to create database of migrants? किस राज्य ने प्रवासियों का डाटाबेस बनाने के लिए एक ऑनलाइन पोर्टल जो है स्किल रजिस्टर लॉन्च किया है? तो ये कौन सी स्टेट है? That is Himachal Pradesh. Answer इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन। हिमाचल प्रदेश ने डाटाबेस बनाने की बात करी है। और हिमाचल प्रदेश के जो सीएम है that is Jairam Thakur, governor है इट्स बंदारू दत्तात्रेय। और पहली स्टेट जिसने एलपीजी कनेक्शन को हर घर तक पहुंचाया वो भी हिमाचल प्रदेश बन गई। हिमाचल प्रदेश के अंदर जो है green great national great Himalayan national park है, और पिन वैली नेशनल पार्क है, खीर गंगा नेशनल पार्क है, इंदर किला नेशनल पार्क है, और बर्ड सेंचुरी है यहाँ पे, it's called Gamgul, Gamgul Saibedi, Gamgul Gamgul bird sanctuary. और यहाँ पे हाईएस्ट क्रिकेट ग्राउंड भी है हमारा, that is Chail, Chail cricket ground Himachal Pradesh के अंदर highest cricket ground. Answer is C option, Himachal Pradesh. BCCI has nominated which cricketer for prestigious Rajiv Gandhi Khel Ratna award 2020? BCCI ने प्रतिष्ठित राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020 के लिए किस क्रिकेटर का नाम दिया है? तो वो दिया है रोहित शर्मा। पिक्चर से ही आपको दिख गया होगा रोहित शर्मा। अब रोहित शर्मा ने जो है हैदराबाद के अंदर जो है स्टेडियम भी लॉन्च किया, रोहित शर्मा के ऊपर ही है वो नाम, Rohit Sharma international cricket stadium, Hyderabad cricket stadium. और एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ कि आईसीसी के अंदर, आईसीसी के अब अंदर जो है सबसे यंगेस्ट मेंबर जो है अगेन इंडिया से गए, नितिन मेनन उनका नाम है, 36 साल के वो पर्सन है, अभी उनको एलीट काउंसिल के अंदर ऐड किया गया। आईसीसी के अभी जो इंटरिम चेयरमैन है that is Imran Khawaja, Imran Khawaja, this is important. ICC के हेडक्वार्टर दुबई यूएई के अंदर हैं और chief executive officer that is CEO कौन है, मनु साहनी है। और अगर हम बात करते हैं बीसीसीआई की, BCCI board of control for cricket in India, इसके जो हेडक्वार्टर हैं मुंबई महाराष्ट्र और इनके प्रेसिडेंट सौरव गांगुली हैं। और एक चीज़ और आपको बताता हूँ क्रिकेट के लिए, विजडन ने एक रिपोर्ट निकाली थी मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर की। विजडन ने मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर की निकाली ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का कौन है, that is Ravindra Jadeja. This is again important. ये सारे फैक्ट जो है आपके दिमाग में होने चाहिए जितने मैंने आपको बताए हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका, रोहित शर्मा, बी ऑप्शन क्या बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। Researcher at C M F R, C M F R I have found the rare scorpion fish at which place? CMFR के शोधकर्ताओं ने वेटलैंड स्कॉर्पियन स्कॉर्पियन फिश की दुर्लभ प्रजाति की खोज किस जगह पे करी है? अब मैं आपको बता देता हूं कि पहले तो CMFRI क्या होता है, that is called Central Marine Fishery Research Institute. Central Marine Fishery Research Institute इसका नाम है और ये फिश के लिए काम करेगा, ऑब्वियसली बात है। हेडक्वार्टर इसके कोची केरल के अंदर है। और ये जो प्रजाति है स्कॉर्पियन फिश की, ये कहाँ पे मिली है हमें, गल्फ ऑफ मन्नार में। आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन। और गल्फ ऑफ मन्नार जो है हमारा एक मेरीन मेरीन जो है बायोस्फीयर रिजर्व है, marine biosphere reserve, super important question है। और ये जो है बिल्कुल साउथ इंडिया के टिप के ऊपर लगता है, साउथ इंडिया और जो आपका श्रीलंका वाला पार्ट है वहां पे लगता है Gulf of Mannar. Answer is C option is the correct answer. What is the name of the voice bot launched by the Tata Capital for its customer looking for a new loan or getting queries resolved? मतलब क्या है कि कौन से टाटा कैपिटल जो टाटा कैपिटल ने एक वॉइस बॉट जो है जारी किया है जिसके तहत अपने कस्टमर्स को बताएगा कि वो लोन ले सकते हैं, जब भी उन, जो उनकी क्वेरीज होंगी उसके लिए वो सॉल्व करी जाएंगी। तो ये कौन सा जो है वॉइस बॉट लॉन्च किया है, that is called T R T I A. Answer इसमें क्या बनेगा, B option is the correct answer, T I A is the correct one. Very very important question है, आंसर याद रखने हैं सारे के सारे। चलिए जी आगे सोलहवां क्वेश्चन देखिए, Who was appointed as the chairman of Indian Oil Corporation? IOC के जो हैं चेयरपर्सन किसे नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया है इनको, इनका नाम है श्रीकांत माधव वैद्य, श्रीकांत माधव वैद्य, श्रीकांत माधव वैद्य, वेरी इंपॉर्टेंट, माधव वैद्य। और एक चीज़ आपको बताना चाहिए, अभी रिसेंटली जो है न्यू चीफ सेक्रेटरी राजस्थान के अपॉइंट किए गए जिनका नाम क्या है, राजीव स्वरूप, राजीव स्वरूप है। और पहले जो पहले चेयरमैन अपॉइंट किए गए कहाँ के, फर्स्ट चेयरमैन अपॉइंट किए गए financial international financial services centre authority के, international financial services centre authority के, that is called Injeti Srinivas. Injeti Srinivas को जो है पहला चेयरपर्सन अपॉइंट किया गया। और इंटरनेशनल Financial services central authority के जो हेडक्वार्टर हैं that is called Gandhinagar, Gujarat के अंदर है। और अभी रिसेंटली जो है नेशनल हाईवे अथॉरिटी के भी चेयरपर्सन अपॉइंट किए गए, जिनका नाम क्या है? Sukhbir Singh. Sukhbir Singh. This is these are important question. Answer इसमें, इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा Shrikant Madhav Vaidya. Who has inaugurated the first solar lift irrigation plant of Kargil with 5 kilowatt solar plant at yak breeding farm Bodh Carbo? मतलब 5 किलोवाट का सोलर प्लांट के साथ कारगिल के प्रथम सोलर लिफ्ट इरिगेशन प्लांट का उद्घाटन बोध खुरबू के याक प्रजनन फार्म में किसके द्वारा किया गया था? ये किसके द्वारा किया गया? मोहम्मद राजा द्वारा। आंसर इसमें क्या बनेगा? A option is the correct answer, Mohammad Raja. Very very important. और लद्दाख की अगर हम बात करें तो लद्दाख जो है, लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? Radha Krishna Mathur. Radha Krishna Mathur, super important again, Radha Krishna Mathur. और एक चीज़ और, और है कि यहाँ पे एक नेशनल पार्क है that is called Hemis national park. Hemis national park जो है ये किसके लिए फेमस है? दैट इज स्नो लिपर्ड के लिए। स्नो लिपर्ड के लिए हेमिस नेशनल पार्क। आंसर इसमें क्या बनेगा? A Mohammad Raja. The survey team of which country has become the first and perhaps the only group to climb Mount Everest this year to remeasure the exact height of the world's tallest mountain? किस देश की, किस देश की सर्वेक्षण टीम दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वत को सही ऊंचाई को पुनः नापने के लिए एक वर्ष इस वर्ष माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाला पहला और शायद एकमात्र समूह बन गया है? इसने ये बन गया है कौन सा? That is China. China ने बात करी है कि हम सारी की सारी ऊंचाई को पता करेंगे और माउंट एवरेस्ट जो है सबसे ऊंची चोटी है नेपाल के अंदर है। एंड माउंट एवरेस्ट और एक चीज़ और आपको मैं बता दूं, जो कंचनजंगा जो है, Kanchenjunga is important, Mount Makalu, Dhaulagiri, ये सारी के सारी कहाँ पे हैं आपकी? In the Nepal. Answer is C option, China. Which state has developed the India's first lichen park और लिचन पार्क? लाइकन क्या होते हैं? लाइकन एल्गी और फंगस की जो है मिश्रण होता है। ये कहाँ पे लॉन्च किया गया है? ये उत्तराखंड में लॉन्च किया गया है। उत्तराखंड में उत्तराखंड फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने लॉन्च किया है। उत्तराखंड के सीएम का जो नाम है that is Trivendra Singh Rawat और बेबी रानी मौर्य जो है इनके गवर्नर का नाम है। और अभी उत्तराखंड ने एक मेला जो है कैंसिल किया कोविड नाइन्टीन के चक्कर के चलते चलते, कांवड़ मेला, कांवड़, कांवड़ मेला जो है कैंसिल किया इन्होंने। और उत्तराखंड के अंदर जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, जिम कॉर्बेट और नंदा देवी नेशनल पार्क देखने को भी मिलता है। आंसर इसमें क्या बनेगा? Uttarakhand. World UFO day, that is called World UFO day, unidentified object day. Unidentifying flying object, unidentifying flying object जो हमारे आसमान में दिखते हैं, ये कौन से दिन मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 2 जुलाई को। अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट 2 जुलाई को। और इसका जो थीम था that is called ready to connect.
रेडी टू कनेक्ट इसका थीम था, रेडी टू कनेक्ट, ठीक है। Answer is B, D option, 2 जुलाई। अभी कुछ आपको फैक्ट्स पता होने चाहिए, जैसे मैंने अभी आपको बताया अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट जो है आपका 2 जुलाई को होता है, नेशनल डॉक्टर्स डे 1 जुलाई को, और इस साल का थीम था lessen the mortality of COVID nineteen. बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। और नेशनल डॉक्टर्स डे हम मनाते हैं but death anniversary of Bidhan Chandra Roy, B V C Roy, B C Roy, ठीक है। बी सी रॉय कई बार पेपर में पूछा जाता है कि एक अवार्ड पूछ लिया जाता है, बी सी रॉय अवार्ड किस फील्ड में दिया जाता है, मेडिसिन फील्ड में दिया जाता है। वर्ल्ड पॉपुलेशन डे जो है जुलाई 11 को होता है और इसका थीम था health rights of the women and girls. और 4 जुलाई को मनाते हैं हम इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव, सहकारी, अंतर्राष्ट्रीय सहकारी दिवस, और इसका जो इसका इस, इस साल का थीम है that is cooperative for climatic action, climate बचाने के लिए आप सहयोग कीजिए। तो ये सारे के सारे ऑब्जेक्ट, सारे सारे डेट्स एंड थीम्स आपको पता होने चाहिए। Who released a book Future of the Higher Education 9 Mega Trends? Future of Higher Education 9 Mega Trends की बुक जो है वो किसने रिलीज करी? यह हमारे देश के वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू जी ने करी, वेंकैया नायडू जी ने। और इसके ऑथर जो हैं इनका नाम क्या है? C A Pattabhiram, C A Pattabhiram, very important. इस बुक के ऑथर का नाम है सी ए पत्ताभिराम, लेकिन लॉन्च किसने करी? वेंकैया नायडू जी ने। अभी आपको कुछ, अ, बुक्स का पता होना चाहिए, जैसे कि for example overdraft saving the Indian saver. ये overdraft saving the Indian saver की बुक के ऑथर कौन है? Urjit Patel, Urjit Patel. Mahavir the soldier who never died, ये इस बुक के जो, अ, दैट इज ऑथर हैं that is Rupa, Rupa Shri Kumar, Rupa Shri Kumar and A K, A K, A K Dhri Kumar, ठीक है, A K Dhri Kumar. And one more is 36 days, 36 days book के, uh, जो ऑथर हैं that is called Kamlesh, Kamlesh Sutar, Kamlesh Sutar. And इसमें ओवरड्राफ्ट वाली भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, बाकी तो इंपॉर्टेंट है ही है, बाकी overdraft is very very important. Which university has launch Oxygeno, a first of its kind multipurpose algae based respirator? किस विश्वविद्यालय ने ऑक्सीजेनो ने विकसित किया है जो अपनी तरह का, अपनी तरह का पहला बहुउद्देशीय शैवाल आधारित श्वसन पद-, अ, श्वसन यंत्र है? मतलब इसके अंदर जो होगा कि आपकी जितनी भी 99.3 जितनी भी हार्मफुल गैसेज हैं वो नहीं जाएंगी, पार्टिकुलेट्स मैटर हैं वो हवा में जो होते हैं जा-, नहीं जाएंगे। तो इसको डेवलप किसने किया है? पंजाब की university, that is Lovely Professional University. Answer इसमें क्या बनेगा? डी। सो एल पी यू ने ये इसे लॉन्च किया है। D option is the correct answer. Which among the following companies has launched an app called Collab for creating short music video? Short mu-, music video बनाने के लिए एक ऐप लॉन्च करी है कोलैब। किसने लॉन्च करी है? ये लॉन्च करी है किसने? That is the Facebook. Answer इसमें क्या बनेगा? B option. और फेसबुक के founder that is Mark Zuckerberg, California USA के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं। फेसबुक ने अभी सीबीएसई के साथ जो है मिलकर एक एग्रीमेंट साइन किया, जिसके कारण जो है बच्चों और टीचर्स को वो डिजिटली सेफ और ऑनलाइन जो है क्लासेस प्रोवाइड करेंगे। और इन्होंने अभी एक कैंपेन भी लॉन्च करी थी फेसबुक में, it's between you, It's between you. ये कैंपेन जो है लॉन्च करी गई इंडिया में ताकि जो है आपके ह्यूमन कनेक्शंस बन सकें। तो ये भी लॉन्च करी किसने? फेसबुक ने लॉन्च करी। Answer is B option. Reliance Industry has launched video conferencing app with unlimited free calling. Reliance ने कौन सी जो है ऐप लॉन्च करी है जिसपे आप फ्री अनलिमिटेड कॉल कर सकते हैं? That is called Jio Meet. Answer इसमें क्या बनेगा? D option. Jio Meet is the correct one. Which company has become the 11th investor to pick up stake in, stake in the RIL telecom and digital business? RIL दूरसंचार और डिजिटल व्यवसाय में ग्यारहवें निदेश, निवेशक कौन बने हैं? अभी हाल ही में तो बहुत सारे बन चुके हैं, लेकिन इलेवंथ पूछा है तो that is called Intel Capital. Intel Capital जो है ये अभी ग्यारहवां बना था और फेसबुक ने सबसे ज़्यादा इसके शेयर खरीदे हैं। That is Intel Capital. Which state government has fixed tariff for the private hospitals treating COVID nineteen patient? किस राज्य सरकार ने राज्य के निजी अस्पतालों में कोविड नाइन्टीन के इलाज की खातिर शुल्क की सीमा तय कर दिया कि इतना ही शुल्क लगेगा, जो भी पर्टिकुलर शुल्क लगेगा वो किसने लॉन्च किया है? वो किया है तमिलनाडु ने। तमिलनाडु ने बोला है कि कोई भी हो, कहीं पे भी आप जाओ तो आप अपना ये पैसा लगेगा। तमिलनाडु सरकार ने इसको घोषित किया है। आंसर इसमें क्या बनेगा? C option is the correct answer. अगर हम बात करें मार्केट बोरोइंग की, टॉप्ड मार्केट बोरोइंग की, तो वो कौन सी स्टेट गई है जिसने मार्केट से सबसे ज़्यादा बोरो किया है दो हज़ार बीस इक्कीस में? आरबीआई के अकॉर्डिंग अगेन तमिलनाडु है। और तमिलनाडु के अंदर जो है तीन हज़ार रुपये जो है स्टाइपेंड मिलेगा जूनियर लॉयर्स को दो सालों के लिए, ताकि वो अपनी फाइनेंशियल डिफिकल्टी से बच सकें। और एक और बताता हूँ आपको, Indian maritime cluster, maritime cluster ये कहाँ पे लॉन्च है? मैरीटाइम क्लस्टर ये गोवा के अंदर है, ये ध्यान रखना, इसमें कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। आंसर इसमें गोवा। और एक एक चीज़ और आपको पता होना चाहिए कि नागालैंड को एक डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित किया गया, डिस्टर्ब एरिया घोषित किया गया कब तक? दिसंबर 2020 तक, दिसंबर 2020 तक अफ्सपा रूल वहां पे लगा हुआ है, armed force special power act. Answer इसमें क्या बनेगा? C option, Tamil Nadu. Name the tropical storm that is formed in the southern Gulf of Mexico. Gulf of Mexico यानी कि मैक्सिको की दक्षिण खाड़ी में जो है ट्रॉपिकल स्टॉर्म का जो है नाम बताइए वो क्या है? That is called Cristobal. Answer इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन, क्रिस्टोबल इसका जो है दैट इज ट्रॉपिकल स्टॉर्म का नाम है। और एक अमांडा, एक अमांडा ट्रॉपिकल स्टॉर्म आया था, अमांडा ये कहाँ पे आया था? That is in the Central America, Central America के अंदर, सेंट्रल अमेरिका के अंदर। एक आया था अम्फान, अम्फान ये कहाँ पे आया था? बे ऑफ बंगाल है, बंगाल की खाड़ी में, जिसमें इंडिया, बांग्लादेश, भूटान, भूटान और श्रीलंका जो है इफेक्ट हुए थे, अम्फान। और एक आया था इट्स कॉल्ड इस निसर्ग, निसर्ग ये जो है आपका ट्रॉपिकल स्टॉर्म था वेस्ट इंडिया के अंदर, वेस्ट इंडिया के अंदर, वेस्ट इंडिया मतलब इंडिया की वेस्टर्न साइड के ऊपर। आंसर इसमें D option, Cristobal.
EESL, that is Energy Efficiency Services Limited, is partner, uh, partnership with the US Agency for International Development USAID. Which program has launched the Healthy and Energy Efficient Building Initiative? Energy, uh, healthy and energy efficient building initiative जो है वो किसने लॉन्च किया यू, यूसेड के साथ मिलके पार्टनरशिप करके। तो ये, आ, मतलब उन्होंने लॉन्च किया EESL ने पार्टनरशिप करी किसके साथ, दैट इज मैत्री के साथ। आंसर इसमें क्या बनेगा, A option is the correct answer. और मैं आपको बता दूं मैत्री अगर बात करी जाए तो मैत्री एक हमारा रिसर्च स्टेशन है, कहाँ पे, that is in the Antarctic. Antarctic के अंदर मैत्री भी है, दक्षिण गंगोत्री भी है, and one more is Bharati, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो तीन आर द, अ, जो है हमारे, अ, रिसर्च स्टेशन है वहाँ पे। और, अ, रिसर्च स्टेशन जो है एक अंटार्कटिक में तो आपको तीन हो गए, एक ऐसा ही आर्कटिक में भी है। आर्कटिक के अंदर है हमारा हिमाद्री, और इसके लिए हमारा नेशनल सेंटर है पोलर रिसर्च के लिए, वो कहाँ पे है, उसके हेडक्वार्टर गोवा के अंदर है। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। Which former RBI governor has been conferred with the first Professor P.C. Mahalanobis Award in the official statistics for lifetime achievement? ये किसको मिला है PC Mahalanobis अवार्ड जो है लाइफ, लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए, that is C Rangarajan. C Rangarajan को मिला है। This is important. अभी एक अवार्ड है, it's Diana award. Diana award जो है ये दिल्ली में एक लड़की हैं, ह्यूमैनिटेरियन वर्क के लिए, रैग पिकर्स के लिए इन्होंने किया था काम, that is Freya Thukral. Freya Thukral को मिला है डायना अवार्ड। और एक याद करो that is BET, black, black entertainment television, ये जो अवार्ड मिला है 2020 का ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के लिए, फिलेंथ्रो, इट्स कॉल्ड फिलेंथ्रोपिक वर्क के लिए, किसको, बियॉन्स को, ये पॉप सिंगर हैं बियॉन्स को। This is very important again. Which web portal launched by the Karnataka government to bridge the gap between the job seeker and uh, employer, यानी कि जो जॉब लेना चाहता है और एम्प्लॉयर जो जॉब देना चाहता है, कर्नाटक की कौन, कौन सा जो है वेब पोर्टल लॉन्च किया गया है, that is called skill connect forum. Skill connect forum ये जो है लॉन्च किया गया है, वेरी इंपॉर्टेंट। और कर्नाटक की कैपिटल क्या है, बेंगलुरु है, जिसके, अ, बेंगलुरु के अंदर इसरो के हेडक्वार्टर हैं, स्पेस सिटी भी इसको कहते हैं। कर्नाटका के जो सीएम हैं that is called B S Yediyurappa, B S Yediyurappa और वाजूभाई वाला, वाजूभाई वाला जो हैं ये कौन है, दैट इज़ गवर्नर। और एक आपको याद रखना है इस वेब पोर्टल के साथ तो जॉब सीकर एम्प्लॉयर्स की बात आ गई, एक स्कीम लॉन्च करी गई थी पौधे, इट्स पौधे लगाओ पर्यावरण बचाओ, ये एक कैंपेन लॉन्च करी गई थी, ये दिल्ली सरकार ने लॉन्च करी थी, करी थी जाके आपके पोल्यूशन को कंट्रोल रख सकें। और मनीष सिसोदिया जो हमारे दिल्ली के डिप्टी सीएम हैं, उन्होंने lead, that is lead, lead, lead scheme launch करी थी, पोर्टल लॉन्च किया था, learning through, learning through e, e resources made access.
accessible for Delhi. दोबारा बता रहा हूँ, lead, lead is learning through e resources made accessible for Delhi. ये लॉन्च किया गया था मनीष सिसोदिया जी ने ये पोर्टल लॉन्च किया था ताकि जो है बच्चों को ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करी जा सके। This is important one. इस क्वेश्चन का जो आंसर था वो था that is Karnataka skill connect forum. Virtual global leadership summit and festival of artificial intelligence and emerging technology CogX 2020 was held, held on. CogX जो 2020 की मीटिंग जो हुई थी वो कहाँ पे हुई थी? That is in the London, London UK के अंदर। ये लार्जेस्ट इवेंट है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए, दो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और एक चीज़ और आपको मैं बताता हूँ कि एक ट्विन समिट होने वाला है, ट्विन समिट ये क्या है? Both personal as well as well as virtual. ये कौन होल्ड करने का? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, जो आपका ट्विन, ट्विन जो है आपकी समिट लॉन्च करेगा 2021 के अंदर, जनवरी 2021 के अंदर। और अभी फिफ्टींथ इंडिया यूरोपियन यूनियन जो है समिट हुआ है और जिसके अंदर नरेंद्र मोदी जी इन्वॉल्व थे और यूरोपियन काउंसिल के president that is Charles Michel, Charles Michel भी उसके अंदर इन्वॉल्व थे और उन्होंने समिट को आगे किया। Fifteenth Indian European summit, very important. Who are named by the UN chief to the scientific group for 2020, 2021 food summit. 2020-21 का जो साइंटिफिक ग्रुप का जो नाम है, चीफ है, वो किसे अपॉइंट किया गया है? दो लोगों को, that is professor Rattan Lal, professor Rattan Lal and doctor Uma Lele, doctor Uma Lele, इनको अपॉइंट किया गया है UN chief to the scientific group. Which institute will explore Venus for the second time through the India's first Venus mission Shukrayaan 1? India का पहला वीनस मिशन जाने के शुक्र ग्रह के ऊपर जाने वाला शुक्रयान 1 है। और कौन सा इंस्टीट्यूट जो है इंडिया के साथ जो है जाने की कोशिश कर रहा है, तो इसका नाम क्या है? That is Swedish, Swedish Institute of Physics, Swedish Institute of Space Physics, Institute of Space Physics. ये जाएगा जी हमारे इंडिया वालों के साथ, ठीक है। और शुक्रयान 1 जो है 2023 तक जो है कंप्लीट हो जाएगा और ये आंध्र प्रदेश से लॉन्च किया जाएगा, आंध्र प्रदेश से। और एक चीज़ आपको बता रहे, बता देता हूँ कि इंडिया का पहला ह्यूमन स्पेस मिशन जो है गगनयान, ये कहाँ पे, कब लॉन्च किया जाएगा? 2022 के अंदर। और इसरो के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? इसरो के headquarter is in the Bengaluru, K Sivan इसके दैट इज़ द प्रेसिडेंट है, चेयरपर्सन है। ध्यान रखना 2023 में शुक्रयान 1 जाएगा। Who is the winner of the Asian Region Prize in overall winner of the 2020 Commonwealth Short Story Prize? 2020 का शॉर्ट स्टोरी प्राइज वो को मिला इस इनके को, that is called Kritika Pandey, Kritika Pandey ji को मिला, वेरी इंपॉर्टेंट। और इनकी जो स्टोरी थी that is great Indian tree and snake, great Indian tree and snake, ये इनका जो है, आ, ये जो है इनका बुक का टाइटल था, Kritika Pandey.
Who was appointed as the president of Iceland? Iceland के राष्ट्रपति जो हैं किन को नियुक्त किया गया है? That is called Gudni T Johansson. मैंने आपको पहले भी बताया था, जोहानसन याद रखना, गुदनी जोहानसन, ठीक है, इनको अपॉइंट किया गया। अभी पुतिन जी को भी अपॉइंट किया गया राष्ट्रपति किसका? रशिया का, 2036 तक। और राष्ट्रपति का कार्यकाल वहाँ पे कितना होता है? 6 साल होता है, ध्यान रखना, रशिया के अंदर 6 साल। और इसका जो आंसर है that is Gudni Johansson. Who is the only Indian to feature on the Forbes 2020 list of world highest paid celebrities? World highest paid celebrities की लिस्ट में 2020 की इंडिया का कौन सा एक एकमात्र सितारा है जो इसमें आया है? That is Akshay Kumar. C option क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा अक्षय कुमार। और इसको टॉप किसने किया है? That is Kylie Jenner. Kylie Jenner को ने टॉप किया है यूएस के अंदर। और अभी जो है आपको मैं बता दूं कि कुछ आपके ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट्स किए गए थे, जैसे मानुषी चिल्लर, ये इन्हों इनको अपॉइंट किया गया मेंस्ट्रुअल हाइजीन को मतलब स्प्रेड अवेयरनेस फैलाने के लिए और यूनिसेफ के द्वारा। और अभी अपॉइंट किया गए थे लग्जरी राइड के लिए आ, हमारे पॉप सिंगर सुखबीर सिंह को ब्रांड एम्बेसडर चुना गया था। और फेयर एंड लवली एक जो हमारी क्रीम थी उसका नाम हो गया glow and lovely, very important, answer is C option. According to the Central Marine Fishery Research Institute जो कोची केरल के अंदर है, कौन सी स्टेट ने टॉप जो है स्पॉट हासिल किया है फिश प्रोडक्शन के अंदर 2019 के अंदर? तो ये हासिल किया किसने? तमिलनाडु ने। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा, तमिलनाडु। अगेन मैंने आपको बताया था कि इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? कोची केरल के अंदर हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है। और लेकिन टॉप किसने किया है? तमिलनाडु ने। और तमिलनाडु के जो गवर्नर हैं that is called Banwari Lal, Banwari Lal Purohit, Banwari Lal Purohit. और नेशनल पार्क है यहाँ पे is called Guindy national park, Gulf of Mannar national park, Indira Gandhi wild life sanctuary and national park, Mudumalai national park. और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है Sathyamangalam Sathyamangalam wild life sanctuary, wild Naidu, it's wild Nadu, wild Nadu wild life sanctuary. अभी जो है तमिलनाडु के अंदर चेन्नई के अंदर जो है एक तमिलनाडु के अंदर एक वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू हमने मेडिकल कॉलेज का जो है उद्घाटन किया था, that is called it's Ariyalur, Ariyalur medical college. और सिक्सटी सिक्स ग्रैंड मास्टर भी यहाँ से आए हैं, छियासठवें ग्रैंड मास्टर, उनका नाम क्या है? आकाश। तो ये चेन्नई से हैं, तमिलनाडु से हैं। Answer is C option. What is the India's rank according to the Economist Intelligence Unit report on the cancer preparedness in the Asia Pacific, progress toward universal cancer control? Universal cancer control के लिए रिपोर्ट बनाई है ई आई यू ने, that is Economist Intelligence Unit, और इसमें इंडिया का रैंक कितना है? तो इसमें इंडिया का रैंक जो है दैट इज़ एट्थ, इंडिया का रैंक है एट्थ रैंक है। और इंडिया का रैंक जो है अभी मैं आपको और बताता हूँ कि जैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स था, इंडिया का रैंक उसमें कितना था? 117 था। फॉरेन एक्सचेंज जो आईएमएफ ने रिपोर्ट दी थी उसके अंदर हमारा इंडिया का रैंक पांचवा था, याद रखना। और E I U economist intelligence unit के जो हेडक्वार्टर हैं that is the that is in the London, London UK के अंदर हैं। लंदन के अंदर एक और हेडक्वार्टर है दैट इज़ एमनेस्टी इंटरनेशनल जो ह्यूमन राइट्स के लिए काम करती है। और लंदन के अंदर जो है हेडक्वार्टर हैं हमारे कॉमनवेल्थ के, याद रखना कॉमनवेल्थ नेशंस के। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी? एट्थ रैंक है इंडिया का।
Who has been ranked first in the world ranking of the main elite of 52 category 52 KG by the International Boxing Association. अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी के द्वारा बावन किलो के मुख्य कुलीनों की विश्व रैंकिंग में किसे प्रथम स्थान मिला है? इन्हें प्रथम स्थान मिला है और ये कहाँ कौन है? ये इंडिया के हैं और ये सिल्वर मेडलिस्ट हैं। इनका नाम क्या है? अमित पगेल। इट्स अमित पंघाल, पंघेल पंघाल, ठीक है, अमित पंघाल। और इनको 52 कैटेगरी के अंदर, और एक है मंजू रानी, मंजू रानी इनको 48 कैटेगरी के अंदर, मंजू रानी 48 कैटेगरी के अंदर। और इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के जो हेडक्वार्टर हैं लॉसेन स्विट्जरलैंड के अंदर, और प्रेसिडेंट का नाम है गफूर राखीमोव, गफूर राखीमोव, किसके? इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के। और दैट्स इट, आंसर इसमें क्या बनेगा? Amit Panghal. Who was the chairman of the new initiative Sabuja Odisha, Sabuja Sabuja Odisha to increase green cover? Green cover जाने के हरियाली बढ़ाने के लिए सबूजा उड़ीसा की स्कीम लॉन्च करी गई थी। इसके जो चेयरपर्सन थे वो कौन थे? That is Asit, Asit Tripathi. Asit Tripathi जो हैं इनके चेयरपर्सन थे, Asit Tripathi, very very important. और एक चीज़ आपको बताता हूँ कि उड़ीसा के जो गवर्नर हैं उनका नाम है गणेशी लाल, और उड़ीसा के सीएम का जो नाम है that is Naveen Patnaik. Naveen Patnaik CM का नाम है, गणेशी लाल जो है गवर्नर का नाम है। और उड़ीसा ने ही एक सिस्टम लॉन्च किया था, land use intelligence system, land use intelligence system launch किया था। अभी eight technology, eight technology driven solution जो है हमने उड़ीसा ने स्टार्ट किया, फाइव टी इनिशिएटिव स्टार्ट किया, ताकि जो है प्रॉपर तरीके से हम जो है एडमिनिस्ट्रेशन को अच्छा बना सकें। अब ये फाइव टी क्या है? टेक्नोलॉजी है, ट्रांसपेरेंसी है, टीम वर्क है और टाइम लीडिंग टू ट्रांसफॉर्मेशन है। डिपार्टमेंट्स अच्छा काम करें। आठ, पाँच तरीके, पाँच टी का इनिशिएटिव भी लॉन्च किया है इन्होंने उड़ीसा गवर्नमेंट ने। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जितने भी आ, मैं चीज़ें बता रहा हूँ ना साथ साथ में आपको लिंक करके, तो इसमें क्या होगा कि इसमें सारे के सारे Current Affairs आपके छः महीने के सारे एक एक तरह से कवर हो जाएंगे, मोटे मोटे पॉइंट जो सारे होते हैं एग्जाम के आने के लिए। आंसर इसमें क्या बनेगा जी? चेयरमैन कौन है? आसित त्रिपाठी हैं। Swiggy in partnership with which bank has launch its own digital wallet Swiggy Money. Swiggy Money जो है ये कौन से स्विगी मनी जो है स्विगी ने मिल के साथ कौन से बैंक के साथ कर रही है? तो आईसीआईसीआई बैंक के साथ इन्होंने करा है। तो सी ऑप्शन क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा। आईसीआईसीआई के देखिए Axis bank, ICICI bank, Yes and HDFC bank सबके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? मुंबई के अंदर हैं। लेकिन आईसीआईसीआई बैंक का जो टैगलाइन है दैट इज़ हम है ना ख्याल आपका, हम है ना ख्याल आपका इनकी टैगलाइन है। एक्सिस बैंक की जो टैगलाइन है दैट इज़ बढ़ती का नाम ज़िंदगी, और येस बैंक की जो टैगलाइन है that is called experience our expertise, and HDFC का we understand our we understand your world, ये इनका जो है टैगलाइंस हैं। तो आईसीआईसीआई बैंक ने जो है स्विगी मनी लॉन्च किया है स्विगी के साथ मिलके।
In whose chairmanship Insurance Regulatory and Development Authority of India has formed a committee to look into the pandemic like health emergencies. जाने के आईआरडीआई ने किस एजेंसी के साथ मिलके जो है हेल्थ इमरजेंसीज का मतलब पता करने की बात करी है, तो ये कौन सी कौन से चेयरमैन इनके अपॉइंट किए गए हैं? इनका नाम है सुरेश माथुर। सुरेश माथुर इंपॉर्टेंट है, सुरेश माथुर। और सुरेश माथुर अभी एक कमेटी बनी थी जो जिस किसके अंडर, राजा राजनाथ सिंह के अंदर, राज मिनिस्टर हैं, और इन्होंने जो है एमएसएमईज एमएसएमईज के अंदर जो है लोन प्रोवाइड करने के लिए, कोलेट्रल फ्री लोन प्रोवाइड करने के लिए राजा राज राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में ये कमेटी बनी थी। अब इसमें कंफ्यूज मत हो जाना, पेपर में जब आपको एमएसएमईज के लिए कमेटी पूछा जाएगा आंसर आपका राजनाथ सिंह आएगा। एमएसएमईज के मिनिस्टर नितिन गडकरी का भी नाम वहां पे होगा, वो ऑप्शन में नहीं है, गलत है वो। राजनाथ सिंह जो है इसको जो आई मीन टू से चेयर कर रहे थे। और एक चीज़ और आपको मैं बताता हूँ, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने कोविड नाइन्टीन के चक्कर में, कोरोना वायरस के चक्कर में एक कमेटी बिठाई कि इंडिया के अंदर इसका इंपैक्ट क्या बनेगा, that is doctor K S Reddy की अध्यक्षता में, डॉक्टर के एस रेड्डी की अध्यक्षता में। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी, Suresh Mathur. Who was appointed as a CEO of the Central Board of Film Certification? केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे चुना गया है? इनका नाम है Ravinder Biker, Ravinder Bakhar, Ravinder Bakhar is a name. और एक एक चीज़ और आपको मैं बताता हूँ, अभी रिसेंटली जो है अभी अरुण सिंघल जी को भी अपॉइंट किया गया है एज ए सीईओ। और किसको? अरुण सिंघल जी को। अरुण सिंघल जी को किस कहाँ पे अपॉइंट किया गया है? F S F S S A I, that is food secure food safety and standards authority of India, जिसके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर हैं, और इनके सीईओ अपॉइंट किए गए हैं कौन? That is Arun Singhal, very important. और रविंदर बाखड़ जो हैं वो फिल्म सर्टिफिकेशन के लिए। Who has been appointed as the next High Commissioner of India to the its Papua New Guinea? Papua New Guinea के जो हमारे नेक्स्ट हाई कमिश्नर चुने गए हैं उनका नाम बताइए। उनका नाम है सुशील कुमार सिंघल। सुशील सुशील कुमार सिंघल, ए ऑप्शन क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा सुशील कुमार सिंघल। अभी आपको मैं बता दूं कि इंडिया की साइड से एक यूएन बॉडीज़ के लिए, यूएन बॉडीज़ के लिए आ, किसे अपॉइंट किया गया है? इंडिया की साइड से एनवॉय यानी कि एम्बेसडर है यूएन बॉडीज़ का, that is Indra Mani Pandey. Indra Mani Pandey appoint की गई हैं। Indra Mani Pandey, this is important. Sushil Kumar Singhal Papua New Guinea and Indra Mani Pandey जो हैं आपका India envoy to the UN bodies appoint किए गए हैं। Google has launched which app which will help which app which will help to maintain distance in the real life using augmented reality. Tech company Google ने कोरोना वायरस संक्रमण से बचने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग ऐप का लॉन्च किया है, उसका नाम क्या है? That is called Sodar. Answer इसमें क्या बनेगा? C option is the correct answer. Sodar app launch करी है किसने? गूगल ने। This is very very important, Google. और गूगल ने अभी जो है लॉन्च किया है, गूगल प्लस ने लॉन्च किया है, that is Google Current, very important, Google Current launch किया है। अब गूगल करंट जो है बिल्कुल जो है आपका इंटरनल जो आपकी एंटरप्राइजेज होती हैं, कंपनीज होती हैं, उनकी कम्युनिकेशन के लिए लॉन्च किया गया है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। Google plus Google Current launch किया गया है गूगल द्वारा। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? That is Sodar, C option.
The government has given the approval to rename which port as the Shyama Prasad Mukherjee port. Shyama Prasad Mukherjee port का जो नाम है, नाम रख दिया गया है, वो कौन से पोर्ट का नाम रख दिया गया है? वो रख दिया गया है कोलकाता पोर्ट का। आंसर इसमें क्या बनेगा? B option, Kolkata port. अभी रिसेंटली और भी वैसे बड़े जो पोर्ट्स हैं उनका नाम चेंज किए गए, जैसे नावा शेवा, नावा शेवा का नाम रख दिया गया जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट। और तूतीकोरिन, ये पहले क्या है वैसे तो तूतीकोरिन, तूतीकोरिन का जो नाम है that is V O Chida V O Chidambaram Pillai, V O Chidambaram Pillai इनका नाम है तो तूतीकोरिन का, ठीक है। और एक है इन्नोर पोर्ट, इन्नोर पोर्ट का जो नाम है that is Kamarajar, it's called काम कामाराजार, कामाराजार पोर्ट। और एक है Kandla port, this is again important, Kandla port tidal port है और इसका नाम है दीन दयाल पोर्ट। सबसे पहली बार इसका ही चेंज किया गया था, मतलब जो बड़ा न्यूज़ में हल्ला था, दीन दयाल पोर्ट नाम रख दिया गया था। और ये टाइडल पोर्ट है कांडला एयरपोर्ट, कांडला पोर्ट बंदरगाह जिसमें इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हो। तो कोलकाता पोर्ट का नाम चेंज किया गया है जी Shyama Prasad Mukherjee port. 15 bird species of which state have been flagged as the key species of concern according to the State of India's Birds Report? State of India's Birds Report के अनुसार किस राज्य की 15 पक्षी प्रजातियों को चिंता की प्रमुख प्रजातियों के रूप में चिन्हित किया गया है? तो ये कौन सी स्टेट है? That is Kerala. So Kerala is the correct answer. Kerala की 15 प्रजातियों को घोषित किया गया है। अभी केरल ने केरल एक्शन प्लान भी चलाया था, केरल एक्शन प्लान, और केरल एक्शन प्लान जो था वो कोविड नाइन्टीन से बचने के लिए एक प्लान था। अभी केरल ने एक चलाया था dream Kerala project, dream Kerala project, this is again important. और इसके अंदर हम जो है जॉब अपॉर्चुनिटीज़ जो हमारे विदेशों से आए हुए, जो हमारे दूसरी स्टेटों से आए हुए लोग हैं केरल के अंदर, उनके लिए जो है आपकी जो I mean से ड्रीम, उनके लिए जो है जॉब अपॉर्चुनिटीज़ पैदा करना। और केरल के जो सीएम हैं that is called Pinarayi Vijayan, और जो आरिफ मोहम्मद खान जो हैं इनके गवर्नर हैं। और एक चीज़ और आपको मैं बता देता हूँ, एक स्कीम लॉन्च करी गई थी केरल ने, that is called Nekar Samman Yojana. Nekar Samman Yojana, this is again important, Nekar Samman Yojana, जिसके अंदर जो है दो हज़ार रुपये का लोन प्रोवाइड किया जाएगा, मतलब फाइनेंशियल एड प्रोवाइड करी जाएगी जो भी हैंड वीवर्स होंगे, फाइनें जो हैंडलूम वीवर होते हैं, हथकरघा जिसे आप कहते हैं, उनके लिए दो सौ हज़ार रुपये लोन दिया जाएगा, Nekar Samman Yojana. Answer is A option, Kerala. Which state launch the week long campaign Pure for Sure to ensure the purity of milk and dairy products? Pure for sure जो है साप्ताहिक एक कैंपेन लॉन्च करेगी दूध और डेयरी उत्पादों के लिए, कौन सी स्टेट ने करी? ये राजस्थान गवर्नमेंट ने करी। किसने? राजस्थान गवर्नमेंट ने। और अभी एक चीज़ और आपको मैं बताता हूँ कि अभी एक चंबल एक्सप्रेसवे, चंबल एक्सप्रेसवे जो है लॉन्च किया गया था, मतलब ये किसमें बीच में है? राजस्थान और राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच में। This is important, Chambal expressway. और एक कैंपेन लॉन्च करी गई थी इंतज़ार आपका, इंतज़ार आपका जो है लॉन्च करी गई थी, ये ऐप लॉन्च करी थी मध्य प्रदेश ने टूरिज्म को, टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए, आपकी उसकी स्टेट में आने के लिए, इंतज़ार आपका। और एक summer summer treat summer summer treats campaign launch करी गई थी, summer treats campaign H D F C bank द्वारा, ताकि जो है आपको नो कॉस्ट ई नो डाउन पेमेंट, जो भी आपने अप्लायंसेस खरीदने हैं बड़े अप्लायंसेस, उसके लिए समर ट्रीट कैंपेन HDFC द्वारा चलाई गई। This is very very important. Answer इसका बनेगा Rajasthan. Which bank has launch an instant personal loan disbursal facility, loan in second, यानी कि एक सेकेंड में लोन आपको मिलेगा, तो कौन से बैंक ने ये लॉन्च किया था? येस बैंक ने। आंसर इसमें क्या बनेगा? A option is the correct answer. और येस बैंक ने अभी जो है डिश टीवी के अंदर जो है आपके स्टेक्स लिए हैं 24.919, 24.19 एक्वायर किया है। और एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ कि इन्होंने तो बोला है कि आपको लोन जो है आपको सेकंड में लोन मिल जाएगा, इंस्टेंट लोन मिल जाएगा। और एक ऑटो लोन के लिए भी पूछा जा सकता है आपको, ऑटो लोन यानी कि आप कार वगैरह जो ऑटो खरीदते हैं ना बंदे, ऑटो लोन। और ये किसने किया है? HDFC ने। और इसके लिए जो कैंपेन थी that is called zip drive. Zip drive, zip drive जो है ये किसने लॉन्च करी? HDFC ने for the auto loan. Very very important. और दैट्स इट. आंसर इसमें A option, Yes Bank is the correct one. Which bank has approved a 750 million emergency 750 million dollar emergency fund for India's MSME sector? किस देश ने भारत के MSME क्षेत्र के लिए 750 मिलियन डॉलर की आपातकालीन प्रतिक्रिया निधि की मंजूरी दी है? तो ये किसकी, कौन सी, कौन किसने दी है? वर्ल्ड बैंक ने। आंसर इसमें क्या बनेगा? फोर्थ ऑप्शन बनेगा। वर्ल्ड बैंक ने अभी देखो साढ़े सात सौ जो है मिलियन डॉलर किसको दिए हैं? MSMEs को। अभी जो एम ये किसको देंगे? 6 इंडियन स्टेट्स को, 6 इंडियन स्टेट्स को क्वालिटी एजुकेशन और स्कूल एजुकेशन इंप्रूव करने के लिए 6 स्टेट्स को 500 मिलियन डॉलर प्रोवाइड किया जाएगा। अभी एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भी, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भी जो है 50 million dollar L and T that is Larsen and Toubro को फाइनेंस लिमिटेड को लोन दिया है। कितना? 50 मिलियन डॉलर। किसकी चीज़ के लिए? रिन्यूएबल एनर्जी के लिए। और अगर मैं बात करूँ ADB की, ADB के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? फिलीपींस, मनीला के अंदर। प्रेसिडेंट इनके नाम क्या है? That is Masatsugu Asakawa, it's called Masatsugu Asakawa. अगर आपसे पूछा जाए ADB और एक होता है AIIB, A that is called Asian infrastructure, Asian infrastructure investment bank, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे? बीजिंग, चाइना के अंदर है। और इसके प्रेसिडेंट हैं that is Jin Liqun, Jin Liqun. AIIB is different, ADB is different, ध्यान रखना, कंफ्यूज मत हो जाना। मास्तसुगु जो हैं वो ADB के हैं और जिन लिक्विन जो हैं AIIB के हैं president. Which state government has decided for the upgradation of the status of the Dihing Patkai wildlife sanctuary to the national park? Dihang Dihing Patkai wildlife sanctuary को नेशनल पार्क में कन्वर्ट करने के लिए स्टेटस प्रोवाइड किया गया है। कौन सी स्टेट ने दिया है? ये असम स्टेट ने दिया है, असम स्टेट ने। वेरी इंपॉर्टेंट। अभी एक जो है नेशनल पार्क के अंदर, दुधवा नेशनल पार्क के अंदर जो है एक स्पीशीज देखी गई थी और स्नेक की स्पीशीज थी जिसका नाम था red coral kukri snake. Red coral kukri snake, this is important. Red coral kukri snake जो देखना देखने को मिला था दुधवा नेशनल पार्क के अंदर, उत्तर प्रदेश के अंदर देखने को मिला था। वेरी इंपॉर्टेंट। आंसर इसमें बनेगा जी क्वेश्चन का Dihing Patkai, that is in Assam.
India has conducted naval exercise PASSEX with which country? PASSEX exercise जो है वो किसके साथ करी गई? इंडिया ने। इंडिया ने करी जापानीज आर्मी के साथ। जापानीज आर्मी, जापानीज नेवी के साथ जो है इन्होंने एक्सरसाइज करी PASSEX. Which app is the first Indian social media super app that has been launched by the president recently? यानी कि पहली इंडियन सोशल मीडिया साइट कौन सी है, ऐप कौन सी है जो राष्ट्रपति ने अभी लॉन्च करी है? That is called Elements, Element app. ये जो है पहली सोशल मीडिया सुपर ऐप है। This is important. अभी एक और ऐप लॉन्च करी गई थी जिसका नाम था नाडा इंडिया। नाडा इंडिया, ये डोपिंग एजेंसी इंडिया नाडा ने जो है इसको लॉन्च किया है। इसके अंदर जो है जो जितने भी जो एथलीट्स हैं उनको बताया जाएगा कि आपको कौन से सब्सटेंस नहीं खाने, अगर आप वो खा लेते हो तो आपको डोपिंग के चार्जेस लग सकते हैं। नाडा इंडिया ने नाडा इंडिया ऐप लॉन्च करी गई थी। और एक लॉन्च करी गई है सेल्फ स्कैन। सेल्फ स्कैन जो है एक ऐप है, ये ममता बनर्जी जी ने लॉन्च करी है। और ये जो है पहले कैम स्कैनर होता था उसकी जगह के ऊपर सेल्फ स्कैन लॉन्च करी गई। This is important one, clear. So ये first Indian social media app जो है that is called Element app. Power Ministry has launched to uh, launched which initiative on the World Environment Day to create a robust and resilient energy system in the future. भविष्य में सतत रूप से एक मजबूत एंड लचीला ऊर्जा प्रणाली बनाने के लिए केंद्रीय विद्युत मंत्रालय ने विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर किस पहल की शुरुआत करी है? तो वो कौन सी पहल है? That is hashtag I commit. Hashtag I commit जो है इन्होंने लॉन्च करी है। और मैं आपको बता दूं जो हमारे पावर मिनिस्टर हैं उनका नाम क्या है? R K Singh. R K Singh is the name. और एक चीज़ और है, अभी जो है ड्रग डिस्कवरी हैकाथन जो है ड्रग डिस्कवरी हैकाथन लॉन्च किया गया था एचआरडी मिनिस्टर और फैमिली वेलफेयर मिनिस्टर ने। और एक चीज़ और आपको बताता हूँ, target Olympic target target Olympic podium scheme, target Olympic podium scheme जो है लॉन्च करी गई थी और ये मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स ने लॉन्च करी आने वाले ओलंपिक में जो 2024 में होने वाला है लॉस पेरिस में, और 2028 का होने वाला है that is in the Los Angeles में। This is important. और ministry of ministry of small small minister micro small medium enterprises MSMEs ने एक अभी रिसेंटली पोर्टल लॉन्च किया था जिसका क्या नाम था? Champion, champion portal, very important, champion portal. Answer इसमें क्या बनेगा? Hashtag I commit. Which country has bagged the right to host the women Asian football cup 2022? 2022 का एशिया कप जो है फीमेल्स का फुटबॉल कप वो कहाँ पे होगा? वो देखने को मिलेगा आपको इंडिया के अंदर। आंसर इसमें क्या बनेगा? C option. अब फुटबॉल की बात आ रही है तो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन जो है इसके headquarter is the New Delhi, Praful Patel is the president. FIFA की अगर हम बात करते हैं तो फीफा के headquarter is in the Zurich, Zurich Switzerland के अंदर, और ज्ञानिनी इन्फेंटिनो इनके जो है प्रेसिडेंट हैं। अभी आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, अभी एक फोर्ब्स लिस्ट निकाली गई थी, फोर्ब्स ने लिस्ट निकाली थी 2020 की, जिसमें हाईएस्ट पेड एथलीट कौन से थे, हाईएस्ट पेड एथलीट कौन से थे और वो कौन सी कंट्री के हैं, वो आपको कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है। फोर्ब्स लिस्ट के highest paid athlete, very very important question है वो।
नेक्स्ट है when is the world no tobacco day observe. No tobacco day, तंबाकू दिवस निषेध का जो है दिन कब मनाया जाता है? ये दिन मनाया जाता है 31 मई को। आंसर इसमें क्या बनेगा? B option is the correct answer, 31 मई। और इसका जो थीम था that is protecting youth from the industry manipulation and preventing them from the tobacco and nicotine use, यानी कि टोबैको और निकोटीन यूज नहीं करना और प्रोटेक्ट करना है यूथ को, ये आपका दिवस था। आंसर इसमें क्या बनेगा? B option is the correct answer, B option thirty first of May. और एक चीज़ और आपको बताओ, जो मई 3 है, 3 मई को होता है आपका world freedom, world press freedom day, और 15 जुलाई को होता है world skill youth day, world skill youth day, ये अगेन इंपॉर्टेंट है ये question. Next, which research department has launch the accelerate Vigyan scheme? Accelerate Vigyan scheme जो है वो किस शोधकर्ताओं ने लॉन्च करा? That is called scientific and scientific and engineering research board, scientific and engineering sorry scientific and engineering research board ने लॉन्च किया, रिसर्च बोर्ड ने लॉन्च किया। दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया था जो है एक Bharat, Bharat biotech, Bharat biotech international limited, Bharat biotech company plus Indian agriculture ICAR, that is Indian agriculture biotechnology वाली जो मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट है हमारा, वो एक वैक्सीन बना रहे हैं जिसका नाम क्या है? कोवैक्सीन। कोवैक्सीन इंडिजिनियसली बनाई जा रही है हमारे इंडिया द्वारा, Covaxin. This is important. Which state has launch the mission Vriksharopan 2020 under which more than 25 crore saplings will be planted? ये कौन सी स्टेट के अंदर लॉन्च किया जाएगा? ये उत्तर प्रदेश के अंदर। सी ऑप्शन क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा Uttar Pradesh is the correct one. अभी एक पोर्टल लॉन्च किया गया था जिसका जो नाम है that is called Maha portal, Maha jobs. Maha jobs portal जो लॉन्च किया गया था महाराष्ट्र ने लॉन्च किया था। हर घर जल, हर घर जल जो लॉन्च किया गया था उत्तर प्रदेश में, जिसमें पाइप वाटर जो है प्रॉपर तरीके से पहुंचाया जाएगा। अभी एक मेला जो है कैंसिल किया गया था झारखंड के अंदर, देवगढ़ के अंदर, that is called Shravi Mela. Shravi Mela important है, श्रावी मेला को कैंसिल किया गया था झारखंड के अंदर। और महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने अभी एक तिलारी कंजर्वेशन, तिलारी कंजर्वेशन रिजर्व बनाया, तिलारी कंजर्वेशन रिजर्व बनाया। और ये तिलारी कंजर्वेशन रिजर्व जो है ये कौन सी जगह के ऊपर है? महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने बनाया, दोदा मार्ग फॉरेस्ट से, दोदा मार्ग फॉरेस्ट से, ठीक है, Tilari conservation a reserve. Who publish the report Covid nineteen and tourism? Covid nineteen and tourism के लिए रिपोर्ट जो है वो किसने लॉन्च करी? ये लॉन्च करी U N C T E D ने, U N C T A D ने, that is United United Nation Conference on Trade and Development, United Nation Conference on Trade and Development ने लॉन्च करी कोविड नाइन्टीन एंड टूरिज्म के लिए। इसके जो हेडक्वार्टर हैं that is the Geneva Switzerland के अंदर हैं, और इनके जो सेक्रेटरी जनरल हैं उनका नाम है that is Mukhisa, it's called Mukhisa Kituyi, Is called Mukhisa Kituyi is the name secretary general का। और दैट्स इट, आंसर इसमें UNCTAD बनेगा। Which bank has joined as observer for France based network for greening the financial system? जाने कि फाइनेंशियल सिस्टम को ग्रीनरी हरियाली दो दो, उसके लिए कौन सा बैंक जो है ऑब्जर्वर स्टेटस बना है, तो वो कौन सा बैंक बना है? एशियन डेवलपमेंट बैंक ADB। और एशियन डेवलपमेंट बैंक के हेडक्वार्टर अगेन फिलीपींस के अंदर है, मैंने आपको बताया था। इनके चेयरपर्सन प्रेसिडेंट का नाम Masatsugu Asakawa, very important. Answer इसमें क्या बनेगा? ADB, Asian Development Bank. Prime Minister Narendra Modi will inaugurate the Asia's largest 750 megawatt Rewa ultra mega project solar plant in which state? 750 megawatt Rewa ultra mega solar project जो है वो कौन सी स्टेट में लॉन्च किया जाएगा? That is in the Madhya Pradesh. C option क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा Madhya Pradesh is the right answer. Madhya Pradesh के जो सीएम है इनका नाम है शिवराज सिंह चौहान है। और मध्य प्रदेश अगेन आपके एनर्जी की अगर हम बात करें तो एनर्जी के प्राइम एनर्जी के मिनिस्टर कौन है? That is R K Singh, अभी मैंने आपको बताया था। दैट्स इट, आंसर इसमें क्या बनेगा? Madhya Pradesh. Who is the chairperson of the Financial Stability and Development Council? जाने के वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद के अध्यक्ष कौन हैं? ये हमेशा आपके फाइनेंस मिनिस्टर रहते हैं, that is Nirmala Sitharaman ji. Answer इसमें क्या बनेगा? C option is the correct answer, Sitharaman ji. Indian Railway signed an MOU with which company for installation of IP based internet protocol based video surveillance system? यानी कि इंडियन रेलवे ने किसके साथ एमओयू साइन किया है ताकि जो है आपका IP based video surveillance system होता जाए, तो वो किसने किसके साथ साइन किया इन्होंने? That is RailTel. Indian Railway and RailTel ने एमओयू साइन किया है, रेलटेल ने साइन किया है एमओयू। This is important. और एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ, Central Board of Direct Taxes इन्होंने भी एमओयू साइन किया है किसके साथ? सेबी के साथ, ताकि जो है अपना डेटा एक्सचेंज कर सकें। Central Board of Direct Taxes, Central Board of Direct Taxes के headquarter is in the New Delhi. Pramod Chandra Modi is the chairperson. SEBI is the Security Exchange Board of India जो 1998 में बना था, 1992 में इसको स्टैट्यूटरी पावर्स मिली थी। और इनका जो नाम, इनके जो चेयरपर्सन है दैट इज़ अजय त्यागी, और इनके जो चेयरमैन हैं अजय त्यागी हैं, और headquarter is in the Mumbai. This is important. तो रेलटेल के साथ एग्रीमेंट साइन किया है इंडियन रेलवे ने। Which country have become the first two countries in the WHO South East Asia region to eliminate both measles and rubella ahead of a 2022-23 target? 2023 के टारगेट में uh, आने तक मीजल्स यानी कि खसरा और रुबेला नाम की बीमारियां जो हैं ख़त्म कर दी जाएंगी। ये कौन सी स्टेट से? That is in the Sri Lanka and Maldives. Sri Lanka and Maldives के दो की बात करी गई है। आंसर इसमें क्या बनेगा? C option is the correct answer.
अभी बात करूं मैं अगर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की, अभी कौन सी कंट्री जिसने बोला है कि हम 6 July 2021 को, 6 July 2021 को जो है हम निकल जाएंगे, यूएस ने बोला है डब्ल्यू एच ओ से हम निकल जाएंगे। और श्रीलंका को, श्रीलंका को अभी ड्रॉप कर दिया गया है। जो हमारा 2011 का मैच हुआ था, फाइनल मैच इंडिया और, इंडिया और श्रीलंका के बीच में, वो कह रहे थे कि ये जो है फिक्सिंग है, लेकिन इसके लिए प्रोब लगाया, मतलब इसके लिए ऊपर आरोप लगे हुए थे, तो आरोप जो है श्रीलंका के ऊपर हट गया है, ये ध्यान रखना। आंसर इसमें Sri Lanka and Maldives is the correct answer. Shri Saptami Gurukul Sanskrit Vidyalaya, Shri Saptami Gurukul Sanskrit Vidyalaya was built in the built by India in which country? ये सरकार द्वारा किस देश में बनाया गया है? ये बनाया गया है नेपाल के अंदर। आंसर इसमें क्या बनेगा? C option, Nepal is the correct answer. और एक चीज़ आपको मैं बता देता हूँ कि अभी नेपाल के अंदर हमने संस्कृत विद्यालय का जो है निर्माण किया, जैसे अभी हमने बताया। और नेपाल की जो कैपिटल है डैट इज़ काठमांडू, और करेंसी जो है नेपालीज रूपी है। और इनके जो प्राइम मिनिस्टर हैं that is K P Sharma, K P Sharma. This is again very very important है। क्लियर? नेक्स्ट चलते हैं जी आगे। Which country is the biggest contributor of e-waste in accordance with the third edition of the Global E-Waste Monitor 2020 report, Quantities, Flows and their Circular Economy Potential Report? कहने का मतलब ये है कि जो ग्लोबल ई वेस्ट है उसके लिए जो है आपकी बिगेस्ट कंट्रीब्यूटर कौन सा बना है ई वेस्ट की फील्ड में, तो सबसे बड़ा ज़्यादा बिगेस्ट जो कंट्रीब्यूटर बना है वो है चाइना, और दूसरे नंबर पे है यूएसए, और तीसरे नंबर पे है इंडिया ई वेस्ट के कॉन्टेक्स्ट में। This is important. अभी एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ, अभी हमने न्यू दिल्ली ने न्यू दिल्ली ने एक जो है एक एग्रीमेंट साइन किया है, खास करके साउथ दिल्ली ने, साउथ दिल्ली म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन ने एनटीपी के साथ, NTPC that is National Thermal Power Corporation के साथ, कि ये वेस्ट से जो है एनर्जी पैदा करेंगे। और ये प्लांट कहाँ पे है? Okhla, it's Okhla, this is important. और येलो कलर डस्टबिन की अगर हम बात करें, येलो कलर डस्टबिन जो है यूज़ किए जाएंगे कोविड नाइन्टीन के लिए, ये कौन सी स्टेट ने लॉन्च किया था? ये कौन सी जो है आपके that is the Madhya Pradesh, Indore के अंदर, इंदौर के अंदर ये जो डस्टबिन यूज़ कर रहे हैं। अच्छा, एक चीज़ देखिए, एक रिपोर्ट है that is towards a clean energy economy post COVID nineteen opportunity for India's energy and mobility sectors. कहने का मतलब स्वच्छ ऊर्जा की आर्थिकता स्थिति और जो कोविड नाइन्टीन के बाद जो है हमारे इंडिया के अंदर एनर्जी और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ जो पैदा होंगी, वो जो आपकी जो रिपोर्ट है वो किसने बनाई? नीति आयोग और रॉकी माउंटेन्स इंस्टीट्यूट ने। This is important, Rocky Institute and Rocky Mountain Institute and NITI Aayog ने। This is super important question, ध्यान रखना, NITI Aayog and Rocky Mountain Institute ने। चलिए जागे, which country become the first industrialised country to phase out both coal and the nuclear energy? पहला ऐसा कौन सा देश है जो कोल और न्यूक्लियर एनर्जी को दोनों को ख़त्म करेगा और ये 2038 तक करने वाला है? ये कौन है? जर्मनी। जर्मनी ने अनाउंस किया है। जर्मनी की capital is Berlin and currency is euro. President is Frank Walter. And अभी एक चीज़ न्यूक्लियर पावर के लिए बात करूँ तो चाइना ने अभी बोला है कि हम 5 से 8 जो है न्यूक्लियर रिसर्च स्टेशन लगाएंगे per year between the 2022-25।
2020 से लेकर 25 तक हर साल 5 से 8 जो है न्यूक्लियर पावर स्टेशन लगाए जाएंगे। और एक है Gujarat, Gujarat solar power policy. Gujarat solar power policy जो है 2015 की, वो एक्सटेंड कर दी गई है थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2020 के लिए। This is important one. Which country has become the first country to control the crop threatening migratory pest through drones? Drone से हम पेस्ट का पता करेंगे कि हाँ कि कौन से जो कीट हैं वो कहाँ पे हैं, ड्रोन से पता किया जाएगा। ये कौन सी कंट्री बनी है? India. India is the right answer. India drones use करने वाली है। India has signed a mutual logistic support agreement M L C A, M L C A S A with which country? Multi sorry mutual logistics support agreement India ने किसके साथ जो है साइन किया है? दैट इज ऑस्ट्रेलिया के साथ इन्होंने साइन किया है। D option is the correct answer. अभी जो है वर्चुअल मीट होगी हमारी, वर्चुअल मीट होगी है वर्चुअल मीट क्लाइमेट एक्शन के लिए, जिसमें इंडिया, यूरोपियन यूनियन, चाइना और कनाडा पार्टिसिपेट करेंगे। चार देश पार्टिसिपेट करेंगे इंडिया के साथ, तीन देश यूरोपियन यूनियन, चाइना और कनाडा। वर्चुअल मीट होगी ये। This is important one. Answer is D. Which state has decided to recruit thousand AYUSH assistant and twenty two AYUSH coaches for Yogashala? Yogashala के लिए जो आयुष असिस्टेंट है हज़ार और कोचेज़ जो हैं ये बाईस कोचेज़ जो हैं अपॉइंट किए जाएंगे। तो ये कहाँ की कौन सी स्टेट में? हरियाणा में। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? C option is the correct answer. Haryana is the correct answer. और एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ कि बांग्लादेश ने अभी लॉन्च किया है digital haat. Digital haat very important, ठीक है। अब डिजिटल हाट जो है लॉन्च किया है ताकि जो है आपके जितने भी सेक्रीफिशियल एनिमल्स होते हैं उसका आप वो सेल और परचेज कर सके। डिजिटल हाट बांग्लादेश ने लॉन्च किया है, जो भी बलि चढ़ाने के लिए होते हैं animals. Which country has successfully launch the OFAC sixteen spy satellite into the orbit? OFAC sixteen नामक एक जासूसी उपग्रह का सफल परीक्षण किसने किया? तो ये किसने किया? इजराइल ने। आंसर इसमें क्या बनेगा? C option is the correct answer. Israel की कैपिटल जो है जेरूसलेम है, प्रेसिडेंट का नाम है that is called Reuven Rivlin. Reuven Rivlin is the president, ठीक है। और वर्ल्ड के बेस्ट स्टार्टअप की अगर हम बात करें तो यूएस पहले नंबर पे आता है, यूके दूसरे नंबर पे और तीसरा इजराइल आता है। अगर हम बात करें स्टार्टअप के कॉन्टेक्स्ट में यूएस पहले नंबर पे, इजराइल तीसरे नंबर पे। और चाइना ने भी अभी एक जो है ऐप लॉन्च, सैटेलाइट लॉन्च करी है, उस सैटेलाइट का नाम भी आपको पता होना चाहिए, नेविगेशन सैटेलाइट है, that is called it's Beidou, Beidou satellite. Beidou satellite जो है ये चाइना ने लॉन्च करी है नेविगेशन सिस्टम के लिए। Its MyLab Discovery Solution has launched which system for conducting a wide ranges of tests including RTR, PCR test for the COVID-19? कौन सी जो है आपकी कौन सा सिस्टम लॉन्च किया गया है कि इतने बड़े बड़े टेस्ट जो हैं हमारे impact R T P C R test COVID nineteen के लिए हम स्टार्ट करेंगे, तो ये किया है कॉम्पैक्ट एक्सेल ने। कॉम्पैक्ट एक्सेल ने ये लॉन्च किया है। आंसर इसमें क्या बनेगा? B option is the correct answer.
और अभी अगर मैं बात करूं तो आईएमएफ, आईएमएफ ने जो है सात सौ बहत्तर मिलियन इमरजेंसी लोन प्रोवाइड किया किसको, बांग्लादेश को कोविड नाइन्टीन के चक्कर में। और अभी मिशन सागर भी लॉन्च किया गया था। मिशन सागर में जो है हमारे इंडिया की तरफ से एक जहाज़ गया था I N, I N S Kesari, जो इंडियन ओशन के साथ जो है हमारे देश लगते हैं उनको, अ, जो है इसेंशियल मेडिसिन प्रोवाइड करने के लिए, खास करके जैसे सेशल्स वगैरह में, सेशल्स, सेशल्स में गया था I N S Kesari, this is important. और जी ट्वेंटी ने, जी ट्वेंटी ने twenty one billion dollar provide किया है कोविड नाइन्टीन के चलते हुए, ताकि हम बच सकें, लड़ाई कर सकें। Which country has reported is the first suspected case of bubonic plague और ब्लैक डेथ? ब्लैक डेथ जो है वो कौन सा संदिग्ध मामला जो है किस देश से सामने आया? अगेन ये भी मामला कहाँ से आया हमें? चाइना से। China is a very culprit country. Answer इसमें D option is a correct answer. Who among the following has won the Austrian Grand Prix 2020? Austrian Grand Prix 2020 जो है वो किसने जीता? वो नाम है that is called Valtteri Bottas. Answer इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। और ये मर्सिडीज प्लेयर हैं। और एक चीज़ आपको मैं बताता हूँ, लुइस हैमिल्टन, लुइस हैमिल्टन भी मर्सिडीज प्लेयर हैं और इन्होंने जीता था हंगेरियन, हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स। लेकिन अगर यहाँ पे ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स की बात आई तो वाल्टेरी बोटास इसका राइट आंसर बनेगा। दोनों हंगेरियन प्लेयर हैं, दोनों मर्सिडीज प्लेयर हैं। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। National Payment Corporation of India will build its smart, uh, smart data center in which city at an investment of rupee 500 crore. National Payment Corporation of India ने 500 करोड़ रुपए का निवेश किया है अपना स्मार्ट डेटा सेंटर लॉन्च करने के लिए। ये कहाँ पे लॉन्च किया जाएगा? हैदराबाद के अंदर। आंसर इसमें क्या बनेगा? A option is the correct answer. Smart data centre Hyderabad के अंदर National Payment Corporation of India ने लॉन्च किया है। तो ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। आज हमने 75 डिस्कस किए हैं। अभी दूसरा पार्ट एक दो दिन में आएगा, उसमें हम 125 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर लेना। और प्लस मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, टेन थाउजेंड एमसीक्यू का कोर्स और एक आता है जीएस कोर्स। इकतीस तारीख तक आप इसको परचेज कर सकते हैं। इकतीस इसकी लास्ट डेट है। तो आपको परचेज कैसे करना है, आप जाएंगे बेस्ट सेलिंग कोर्स के ऊपर, study I Q app download करेंगे। study iq ऐप जैसी आपने डाउनलोड करी तो आपको बेस्ट सेलिंग कोर्स दिखेगा, उसमें जीएस कोर्स और टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स आपको नजर आ जाएंगे। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care.